Video में हम Exercise 8.1 के क्वेश्चन नंबर 11 को सॉल्व करेंगे। क्वेश्चन नंबर 11 इस एक्सरसाइज का सबसे बड़ा क्वेश्चन है और सबसे आसान क्वेश्चन भी है, क्योंकि हमें क्वेश्चन में ही सब कुछ दिया गया है, बस हमको उसको सिस्टमेटिक तरीके से लिखना है और हमारा पूरा क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा। तो चलिए देखते हैं क्वेश्चन में क्या दिया गया है। त्रिभुज ABC व त्रिभुज DEF में AB बराबर DE, AB बराबर DE और AB समांतर DE हमें दिया गया है। साथ में BC बराबर EF और BC समांतर EF दिया गया है। बराबर का निशान इस तरह से होता है, जब हम बराबर के निशान को खड़ा करके लगा देते हैं तो ये हमारा समांतर का निशान हो जाता है। ठीक है, आगे हमसे कहा गया है शीर्षों A B C को क्रमशः शीर्षों D E और F से जोड़ा गया है। तो यहाँ पर A को D से और B को E से और C को F से जोड़ा गया है। अब हमने यहाँ पर इन छह कंडीशन को यहाँ पर सॉल्व करना है, सिद्ध करना है। बहुत ही आसान क्वेश्चन है। पहला क्वेश्चन देखते हैं क्या दिया गया है। चतुर्भुज ABED एक समांतर चतुर्भुज है, ये हमें सिद्ध करना है। तो यहाँ पर देखिए चतुर्भुज ABED ये वाला चतुर्भुज हम लेंगे और इस चतुर्भुज को समांतर चतुर्भुज सिद्ध करना है। तो आपकी प्रमेय 8.8 में कहा गया है कि यदि किसी चतुर्भुज की सम्मुख भुजाओं का एक युग्म बराबर और समांतर हो तो वो समांतर चतुर्भुज हो जाता है। तो यहाँ पर देखिए चतुर्भुज ABED में ये AB भुजा और DE भुजा सम्मुख भुजाएं हैं, ये आपस में बराबर हमें दी गई हैं और समांतर भी दी गई हैं। तो मतलब हुआ कि ABED हमारा एक समांतर चतुर्भुज है। तो यहाँ पर लिखते हैं चूंकि AB बराबर DE व AB समांतर DE है, ये हमें दिया गया है, यहाँ कारण में लिख सकते हैं, इसीलिए ABED समांतर चतुर्भुज होगा। ठीक है, तो यहाँ पर हमने बस केवल प्रमेय 8.8 का यूज किया समझने के लिए, और जो भी हमें दिया था वो लिख करके हमने बता दिया कि ये एक समांतर चतुर्भुज है। अब देखते हैं इसका दूसरा क्वेश्चन क्या है। चतुर्भुज BEFC एक समांतर चतुर्भुज है। BEFC ये वाला जो चतुर्भुज है हमारा, ये भी हमको समांतर चतुर्भुज सिद्ध करना है। तो इस चतुर्भुज में भी हम यही देखेंगे कि सम्मुख भुजाएं बराबर और समांतर हो जाएं। तो यहाँ पर देखिए बीसी भुजा EF के बराबर भी दी गई है हमें और समांतर भी दी गई है, तो मतलब ये भी हमारा एक समांतर चतुर्भुज हो जाएगा। तो फिर से लिख देंगे यहाँ पर BC बराबर EF व BC समांतर EF, ये हमें दिया है, इसीलिए BEFC एक समांतर चतुर्भुज होगा। I hope कि आपको ये दोनों क्वेश्चन बहुत अच्छे से समझ में आ गए होंगे, बहुत ही आसान क्वेश्चन थे। अब देखते हैं अब तीसरा क्वेश्चन हमारा क्या है। हमको AD समांतर CF और AD बराबर CF ये सिद्ध करना है। AD समांतर CF और AD बराबर CF ये हमें सिद्ध करना है। तो हमने यहाँ पर अभी सिद्ध किया है कि ABED एक समांतर चतुर्भुज है, तो यहाँ पर लिखेंगे चूंकि ABED एक समांतर चतुर्भुज है, इसीलिए हम क्या लिख सकते हैं कि इसकी सम्मुख भुजाएं समांतर और बराबर होती हैं। तो ABED अगर एक समांतर चतुर्भुज है तो जो AD भुजा है और जो BE भुजा है ये दोनों बराबर होंगी और समांतर भी होंगी। ठीक है, तो यहाँ पर लिख देंगे AD बराबर BE व AD समांतर BE, ये हम यहाँ पर लिख सकते हैं। अब हमने दूसरे पार्ट में सिद्ध किया था कि BEFC एक समांतर चतुर्भुज है। BEFC अगर एक समांतर चतुर्भुज है तो जो BE भुजा है वो CF के समांतर और बराबर होगी। ठीक है, तो यहां पर लिख लेंगे चूंकि BEFC एक समांतर चतुर्भुज है, इसीलिए क्या हो जाएगा, जो BE भुजा है वो बराबर होगी CF व BE समांतर होगी CF के। ठीक है, यहां पर अगर हम चाहें कि ये कैसे लिख दिया हमने, तो यहां पर हम लिख सकते हैं कि सिद्ध कर चुके हैं।
अभी हमने पहले वाले पार्ट में प्रूफ किया है, तो यहाँ पर हम लिख सकते हैं दोनों जगह पर कि सिद्ध कर चुके हैं, ठीक है। अब देखिए इसको हम समीकरण एक मान लेते हैं और इसको समीकरण दो मान लेते हैं। अब यहाँ पर देखिए AD बराबर है BE के और BE बराबर है CF के, मतलब हम BE की जगह पर क्या लिख सकते हैं, CF लिख सकते हैं। तो यहाँ पर लिख देंगे समीकरण एक व दो से AD बराबर CF, इसी तरह से AD समांतर है BE के और BE समांतर है CF के, तो AD समांतर CF हो जाएगा। तो यहाँ पर लिख सकते हैं AD समांतर CF। ये हमारा तीसरा पार्ट था, ये हमने यहाँ पर सिद्ध कर दिया, ठीक है। I hope कि आपको यहाँ तक क्वेश्चन अच्छे से समझ में आ गया होगा। अब हम करेंगे अपने नेक्स्ट क्वेश्चन को। यहाँ पर चतुर्भुज ACFD एक समांतर चतुर्भुज है, हमें ये सिद्ध करना है। तो देखिए इस पार्ट को मैं यहाँ पर कर रही हूं, ACFD, ACFD ये वाला चतुर्भुज, इसको हमको समांतर चतुर्भुज सिद्ध करना है। तो फिर से जो हमने पहले अभी देखा वही फिर देखेंगे। अगर सम्मुख भुजाओं का एक युग्म बराबर और समांतर होगा तो ये भी एक समांतर चतुर्भुज होगा। तो अभी हमने जस्ट इसके पहले वाले पार्ट में सिद्ध किया कि AD बराबर CF है, AD बराबर CF है और AD समांतर CF है, ठीक है। तो मतलब ये भी एक समांतर चतुर्भुज होगा। तो हम यहाँ पर लिख लेंगे चूंकि AD बराबर CF व AD समांतर CF है, यहाँ पर कारण में लिख देंगे दिया है, सॉरी यहाँ पर हमने इसको सिद्ध किया है अभी पिछले पार्ट में, तो हम यहाँ पर लिखेंगे सिद्ध किया है, ठीक है। अगर ये ऐसा है तो हम कह सकते हैं कि जो चतुर्भुज हमारा ACFD है वो समांतर चतुर्भुज है। तो इस तरह से हमने चौथा भी कंप्लीट किया। अब पांचवा क्या है, AC बराबर DF सिद्ध करना है, AC बराबर DF। तो देखिए अभी हमने सिद्ध किया कि ACFD ये एक समांतर चतुर्भुज है, तो समांतर चतुर्भुज है तो AC और जो DF है वो क्या होंगी, इसकी सम्मुख भुजाएं होंगी, ठीक है, इसकी ये दोनों सम्मुख भुजाएं होंगी। तो सम्मुख भुजाएं तो समांतर चतुर्भुज की बराबर होती हैं। तो फिर से हम यहाँ पर लिख देंगे कि ACFD समांतर चतुर्भुज है ये कैसे लिखा हमने, यहां पर चाहे तो हम लिख सकते हैं सिद्ध किया है, अभी हमने जस्ट इसके पहले ही सिद्ध किया है, तो इसीलिए हम कह सकते हैं कि AC बराबर होगा DF के। क्यों? क्योंकि समांतर चतुर्भुज की सम्मुख भुजाएं हैं। ठीक है, तो देखिए यहाँ पर हर एक क्वेश्चन आपस में एक दूसरे से रिलेट कर रहा है, पूरा का पूरा क्वेश्चन, पहला दूसरा से तीसरा और तीसरे से फिर आगे के क्वेश्चन भी हमारे रिलेट कर रहे हैं। अब हम करेंगे इसका लास्ट यानी कि छठवां क्वेश्चन। हमारा क्वेश्चन नंबर छह है त्रिभुज ABC सर्वांगसम त्रिभुज DEF। यहाँ पर हमें त्रिभुज ABC और DEF इन दोनों को सर्वांगसम दिखाना है। तो यहाँ पर हम ले लेते हैं त्रिभुज ABC व त्रिभुज DEF में, इसमें देखते हैं क्या क्या बराबर है। तो देखिए AB भुजा इस त्रिभुज में और DE भुजा इस त्रिभुज में, ये हमें पहले से बराबर दी गई है, AB बराबर DE, और BC भुजा और EF भुजा ये भी हमें आपस में बराबर दी गई हैं। तो लिख लेंगे यहाँ पर AB बराबर DE और BC बराबर EF, यहाँ कारण में दोनों में लिख देंगे दिया है। अब तीसरी चीज यहाँ पर देखिए, जो भुजा AC और भुजा DF, ये अभी हमने पार्ट नंबर पांच में सिद्ध किया था AC बराबर DF, तो यहां से हम इन दोनों भुजाओं को बराबर लिख सकते हैं, AC बराबर DF, यहां पर लिख देंगे सिद्ध किया है। तो इस तरह से हमने इस त्रिभुज में भुजा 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 सर्वांगसमता से इन दोनों त्रिभुजों को सर्वांगसम कर दिया। तो लिखेंगे त्रिभुज ABC सर्वांगसम है त्रिभुज DEF, यहाँ पर साइड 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 सर्वांगसमता से। तो इस तरह से हमने अपने सारे क्वेश्चंस को कंप्लीट कर लिया है। I hope कि आपको ये क्वेश्चन बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा। अगर आपको इस क्वेश्चन में कोई भी डाउट है तो आप मुझसे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, और अगर क्वेश्चन अच्छी तरह से समझ में आ गया हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और अपने फ्रेंड्स को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए। और अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि आपको Class 9 के आगे आने वाले वीडियोस की नोटिफिकेशन मिल सके। अगर आपने इससे पहले वाले वीडियोस को नहीं देखा है, यानी क्वेश्चन नंबर एक से लेकर के दस तक के क्वेश्चंस को नहीं देखा है, तो आप playlist में जाकर उन क्वेश्चंस को देख सकते हैं, उसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching this video.